हेलो वेंट्स इस यूडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं बेहल के स्टॉक के बारे में स्टॉक की गरन परिस की बात करेंगे तो 69.70 की गरन परिस चलिए और आज स्टॉक में लगबग 2.35% की तीजी भी देखने को मिल रही है यह जो आप चार्ट देख रहे हैं हमने इसको वन डे टाइम फ्रेम में सेट कर लिया है जिसे कि आप यहां पर देख सकते हैं स्टॉक में अल्मोस्ट यहां पर हाइद देखने को मिल चुकी थे यह वाला जो ने बहुत ही जदा इंपोर्ट सपोर्ट जोने ऑल्मोस्स इसे लेके 69 का यूंकि पहले भी स्टॉक जो इसे पैटन बनता हुआ हमें यहां पर दिखाई दे रहा है तो पॉसिबिलिटी ज्याद रहेगी अगेन ही से में उपर के और फर्दर स्टॉक में जो यह तीजी कंटिन्यू होते वे दिखाई दी सकती है नेक्स्ट इंपोर्ट रिजिस्टन्स की बात करेंगे तो 78 से लेके 80 का रहेगा अगर इसको भी ऊपर के और बेकाउट करता है तो फर्दर और भी अच्छी खासी देदी में स्टॉक में देखने को मिल सकती है अगर आप इसमें फ्रेश एंट्री का प्लान करना चाहते हैं तो 66 के नीचे का स्टॉप लोस रखके ही इसमें फ्रेश एंटरी का प् कंपर करते हैं 22 को 21 के साथ में तो आप देख सकते हैं और वेन और प्रॉफिट दोनों में काफी अच्छी ग्रोथ हमें देखने को मिल रही है और सबसे में जो इंपॉर्टन सीज होती है नोरेट फ्लैक दिखाई दे रहा है जब याप कोई भी स्टॉक में एंट्री का प् दिखस किया है तो इन सारे पॉइंट्स को मद्दे नजर रखते हुए खुद की एनलसिस करके ही इसमें इंट्री का प्लान करें तो चलते हैं इंजल वन आप में दूस्तों आ चुके हैं एप में एप मैंने के बाद वोस लिस्ट में के सर्च बोक्स में स्टॉक का नाम सच आप डे में करेंगे हैं यहांपर हमें काउंटेटी इंटर करनी है है मान लीजिए हमें यहां पिसकी 250 to 50 एकारगी नीचे में लिमिट और मार्केट का प्शें दिया लिमिटारन düşün होती है उससे फिम्पली करना किसे करने के बाद कंफॉर्म आ जाएगा कंफॉर्म पर टच करने के बाद हमारा डल जो है सक दीस्यक्वली एक्जदकाज के लिए थिस लोग दोस्तों ये जो वीडियो झाल झाल